दोस्तों, आज मैं आपको कुछ ऐसा बताने वाली हूँ, इसको लगाने के बाद में आपके बालों में जैसे जादू ही हो जाएगा। बाल आपके टूटते झड़ते हों तो इस रेमेडी को ट्राई करके आप एक बार ज़रूर देखना, इससे आपका hair fall बहुत जल्दी कंट्रोल हो जाता है। इसके अलावा बाल आपके बहुत ही ज़्यादा स्मूथ, silky और shiny बनते हैं। और बालों की ग्रोथ अगर नहीं हो रही है, बालों की ग्रोथ रुक गई है, तो इस रेमेडी को ट्राई करके आप ज़रूर देखिए, आपके बालों की ग्रोथ बहुत ही तेज हो जाएगी। तो आइए देख लेते हैं कि इसको कैसे बना के तैयार करते हैं। उससे पहले अगर आपने अभी तक pink she चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिससे कि आप मेरे ऐसे ही वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो इसको बनाने के लिए हमको सबसे पहले जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी वो है लेमन, यानी कि नींबू। आपको ले लेना होगा एक मीडियम साइज का लेमन और इसका रस निकाल लीजिए। लगभग हमको यहाँ पे दो चम्मच लेमन जूस चाहिए होगा। अगर आपके पास में लेमन नहीं है तो आप इसकी जगह पे आंवले का जूस भी दो चम्मच ले सकते हैं, क्योंकि इन दोनों में भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। इसके बाद में जो अगली चीज़ हम इसके अंदर ऐड करने वाले हैं वो है अलसी का तेल, यानी कि फ्लैक्सीड ऑयल। फ्लैक्सीड हमारे बालों के लिए हर तरह से फ़ायदेमंद होता है, चाहे तो हम उसके बीजों को रोस्ट करके खाएं या फिर उसका जेल अपने बालों में लगाएं या फिर ऑयल। अलसी यानी कि फ्लैक्सीड हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि इसके अंदर होता है बायोटीन भरपूर मात्रा में, जो कि हमारे बालों की ग्रोथ के लिए, बालों को टूटने झड़ने से रोकने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो मैं यहाँ पे एक चम्मच इसके अंदर ऐड कर रही हूँ अलसी का तेल। इसके बाद में जो अगली चीज़ हम इसके अंदर ऐड करने जा रहे हैं वो है अरंडी का तेल, यानी कि कैस्टर ऑयल। अगर आप अपने बालों को लंबा घना मोटा बनाना चाहते हैं और बालों का hair fall रोकना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कैस्टर ऑयल ज़रूर इस्तेमाल करना होगा किसी भी ऑयल में मिक्स करके। तो मैं यहाँ पे एक चम्मच इसके अंदर ऐड कर रही हूँ कैस्टर ऑयल को और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जो इसके अंदर हम अगला ऑयल ऐड करने जा रहे हैं वो है कोकोनट ऑयल, यानी कि नारियल का तेल। ये भी आपको ले लेना होगा एक चम्मच। आप कोकोनट ऑयल की जगह आलमंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर जो भी हेयर ऑयल आप अपने बालों में लगाते हैं उसको एक चम्मच इस ऑयल के अंदर ऐड कर लीजिए। तो इस तरह से हमने यहाँ पे तीन ऑयल लिए हैं और ये तीनों ऑयल एक साथ मिक्स होके बहुत ही ज़्यादा पावरफुल Formula बनता है, जो, जो कि हमारे हेयर ग्रोथ के लिए और हमारे hair fall कंट्रोल के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। अब इसके अंदर जो अगली चीज़ मैं ऐड करने जा रही हूँ वो है विटामिन ई का कैप्सूल। मैं यहाँ पे एक विटामिन ई का कैप्सूल इस्तेमाल कर रही हूँ। हम यहाँ पे सिर्फ एक बार की रेमेडी बना के तैयार कर रहे हैं, क्योंकि इस रेमेडी को लंबे समय तक बना के नहीं रखा जाता है। इसलिए जब भी आपको अपने बालों में लगाना हो तभी आप इसको फ्रेश बना के तैयार करें और लगाएं। या फिर आप इस रेमेडी को अगर ज़्यादा बना के तैयार कर रहे हैं तो एक हफ्ते के अंदर इसको आप ख़त्म कर दीजिए। अब इसके बाद में मैं इसके अंदर ऐड करने जा रही हूँ एलोवेरा जेल को।
एलोवेरा जेल मैं यहाँ पे एक चम्मच इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। आप दोनों तरह का एलोवेरा जेल इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास में मार्केट वाला एलोवेरा जेल है तो एक चम्मच वो ऐड कर दीजिए। अगर नहीं है, फ्रेश एलोवेरा लीफ आपके पास में है तो उसकी भी आप एक से दो चम्मच इस ऑयल के अंदर ऐड कर लीजिए और फिर इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद में ये थोड़ा सा थिक हो जाता है, इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिक हो जाती है, ऑयल से थोड़ा गाढ़ा हो जाता है। अब जान लेते हैं कि इसको लगाना कब है। जब भी आपको अपने बालों को धुलना हो उससे एक रात पहले इसकी अपने बालों में बहुत ही अच्छे से मसाज कीजिए, हल्के हल्के हाथों से पाँच से सात मिनट तक आराम से मसाज करिए, लेंथ पे भी लगाइए और अपने बालों की जड़ों में भी लगाइए। अगर आपके पास में इतना समय नहीं है कि रात में लगा के सोएं तो बालों को धुलने से आधा से एक घंटे पहले इसको लगा लीजिए और उसके बाद में अपने बालों को शैम्पू से वॉश कर लीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और pink she चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।